एक्सरसाइज 12.2 ध्यान दीजिए, एक्सरसाइज 12.2, कहीं जाना नहीं, बहुत आसान है, एकदम मजेदार है राजा ये। हाँ, क्वेश्चन ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, क्वेश्चन सुनिए क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए। एक्सरसाइज 12.2 कक्षा 10 की एनसीईआरटी मैथ कह रहा है 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। मैं इसको आपको इंग्लिश में भी पढ़ के सुनाऊंगा, जिसका कोण 60 डिग्री है। बहुत आसान है, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को जरा इंग्लिश में सुन लीजिए। इंग्लिश में क्या कह रहा है सुनिएगा, मैं क्वेश्चन देख रहा हूँ। इंग्लिश में कह रहा है बच्चों की find the area of sector of a circle with radius 6 centimetre if angle of the sector is 60 degree. फिर से सुन लीजिए, find the area of sector of a circle with radius 6 centimetre if angle of the sector is 60 degree. यानी एक आपको सर्कल दिया गया है बाबू, जिसमें इसकी रेडियस दी गई है 6 सेंटीमीटर और इसमें एंगल दिया गया है। एंगल कितना दिया गया है, एक 60 अंश दिया गया है, ठीक है। ये रेडियस 6 दिया गया है, इसको हम मान लो ऐसे बना लेते हैं, ये ओ है आपका सेंटर है, ठीक है। तो ये जो एंगल है वो 60 का दिया है। ये क्या है, एक सेक्टर है, त्रिज्यखंड है, मैंने बना लिया, ठीक है। वृत्त के अंदर ऐसे त्रिज्यखंड बनता है, मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया था। हमें क्या करना है, इसी त्रिज्यखंड का क्या निकालना, क्षेत्रफल निकालना है। चलिए निकाल लेते हैं, बहुत आसान है। लिखिए एरिया ऑफ सेक्टर या त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, हिंदी में लिख लो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, इंग्लिश में एरिया ऑफ सेक्टर इक्वल, देखो बच्चा क्या होता है, ये थीटा अपान 360, इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में मैंने आपको बताया था, इंटू पाई are square. चूंकि हमें क्या करना है, एरिया निकालना है। थीटा की वैल्यू दी गई है बाबू 60 दी गई है, रख लो, और 360 वैसे रहेगा, इंटू पाई, पाई का मान तो रख सकते हो 22/7 ना, रख लो। पाई का मान 22/7 इंटू are, are का मान 6, 6 का स्क्वायर है मतलब 6 गुणे 6, ठीक है। इनको काट देंगे हम, एक जीरो से एक जीरो, ये 6 कम 6, 6 6 36, ये 6 नीचे हर में है, ये 6 अंश में है, एक 6 से एक 6 भी कैंसिल हो जाएगा। ऊपर आपका क्या बचेगा, ऊपर आपका बचेगा 22 और 6, 6 का 22 में गुणा कर लो, 6 दूना 12, 6 दूना 12 1 13/7, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका क्या हो गया, एरिया हो गया बाबू, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना, कोई डाउट नहीं ना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाऊं, सेकंड नंबर देख लीजिए, कहीं जाना नहीं, स्क्रीनशॉट ले लो, पहला हो गया। मिस्टर रवि कुमार कमेंट आपका आ रहा है, सबका कमेंट आ रहा है, देखो लौकुश जी आपका भी कमेंट आ रहा है, पूनम सिंह सबका कमेंट आ रहा है, परेशान नहीं हो आप भी। हाँ, मैं नाम नहीं बोल पा रहा हूँ क्योंकि क्लास आगे पढ़ानी है ना।
सभी बच्चे एनसीईआरटी किताब लिए हो? सेकंड क्वेश्चन देखो, कह रहा है एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में भी बोलूंगा सुनो। एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है। यानी एक सर्कल है जिसके क्वाड्रेंट का आपको एरिया फाइंड करनी है और इसकी जो सरकमफ्रेंस है वो 22 सेंटीमीटर दी गई है। बाबू भैया देखो, एक सर्कल है, हा? जिसे बोलते हैं वृत्त, ठीक है। हमें इसके क्वाड्रेंट यानी चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है। क्वाड्रेंट आपने पढ़ा होगा जब ऐसे बना के आपको बताते थे, ये पहला चतुर्थांश, दूसरा, तीसरा, चौथा, पढ़ा था ना। तो इस सर्कल का 1/4 भाग इसका क्वाड्रेंट होगा, ठीक है। इसको दिखाने के लिए हम ऐसे बना सकते हैं, लो देख लो, ये क्या है, इसका क्वाड्रेंट है, हमें इसी का एरिया निकालनी है। ये जो मैं घेर दिया, इसी का हमें क्या करना है, इसका हमें एरिया फाइंड करनी है। यही क्या है, चतुर्थांश, समझ रहे हो? चतुर्थांश हिंदी में, इंग्लिश में क्वाड्रेंट बोलते हैं। तो देखो बाबू सुनो, इंग्लिश में क्वेश्चन सुन लो, इंग्लिश में सुन लो। कह रहा है find the area of quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre. ठीक है, चलो लिखो, नीचे चाहे लिख लो समझने के लिए। किसी वृत्त के 1/4 भाग को वृत्त का चतुर्थांश कहते हैं। किसी वृत्त के 1/4 पार्ट को वृत्त का क्वाड्रेंट कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर वृत्त की परिधि दी गई है, वृत्त की परिधि दी है, आप इंग्लिश में लिख सकते हो circumference of circle equal 22 centimetre. Okay, देखो बेटा इसका जो रियल में फार्मूला होता है वो 2 पाई आर होता है, इक्वल 22। आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से अगर इसे कुछ करो, सिंप्लीफाई करो, तो यहाँ पर आपका कुछ आर वार आ जाएगा कि नहीं, करके देखो। 2 इंटू पाई का मान 22/7 इंटू are equal 22। यहाँ से अगर हम आर का वैल्यू फाइंड करना चाहें, आप यहाँ थोड़ा ध्यान से समझना, तो ये क्या बनेगा, उधर साइड जाएगा, अलट पलट जाएगा ना, तो 22 गुणे हमें लगता है 7 हो जाएगा। भाई सिंपल सी बात है, इसका उधर साइड में मल्टीपल हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं? देखो मैं तुम्हें डिटेल में बता देता हूँ, छोड़ो डिटेल में कर लो। डिटेल में करोगे, इसके नीचे एक लिख लो। अब ये चूंकि एक फ्रैक्शन बन गया, ये भी एक फ्रैक्शन बन गया, इसका इधर तिरछा गुणा, इसका इधर गुणा, तो भैया हो ये 2 गुणा 22 गुणा आर ऐसे हो जाएगा, ये 22 गुणा 7 ऐसे हो जाएगा। यहाँ आर बराबर निकालोगे 22 गुणा 7 और ये 22 गुणा 2, ठीक है। ये 22 से 22 कट जाएगा, आर का मान आ जाएगा आपका ये 7/2। समझ में आया? ये क्या आ गया, आर आ गया। हमें क्या निकालना था, वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल। जब हमें आर मिल गया तो हम इसका अब क्षेत्रफल मीन्स एरिया फाइंड कर सकते हैं। लिखो, एरिया कैसे निकालोगे? देखो ये सर्कल है ना बाबू, पूरा वृत्त है। वृत्त का जो क्षेत्रफल होगा उसका 1/4 भाग ये होगा ना रंगा वाला। भाई मान लो एक गोला गोला लड्डू है, लड्डू जानते हो ना, या मान लो अमरूद है, तो उसको अगर चार लोग को बराबर बराबर चार फांका बना के देंगे तो टोटल जितना उसमें मटेरियल है उसका 1/4 भाग तो मिलेगा, मिलेगा ना। तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उसका 1/4 कर दोगे बस, ठीक है, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल लिखो, वृत्त का क्षेत्रफल इक्वल पाई are square, ये पूरे सर्कल का। अब लिखेंगे वृत्त के चतुर्थांश, लिख दो क्वाड्रेंट ऑफ सर्कल, वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या 1/4 पाई are square. बस इसमें वैल्यू रख के और फटाफट मान निकाल लो, आ गया आंसर आपका, ठीक है। चलो देखो आर का मान आपको मिल गया है, 7/2 मिला है ना बाबू, तो रख लो, हो गया आंसर आपका फटाफट। चलो काहे को देर, कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, सिर्फ पढ़ाई के चक्कर में पढ़ो बस। 1/4 पाई का मान 22/7, आर का मान 7/2, तो आर का स्क्वायर है इसलिए इसको हमने दो बार लिख दिया। 7 से एक 7 कैंसिल, एक 2 से आप इसको कैंसिल कर सकते हो बाबू, 11 आएगा। अब देखो ऊपर 11 है और 7 है, तो मल्टीपल करोगे तो 77, नीचे ये 8, ये सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि हमें क्या करना था, एरिया फाइंड करनी थी, है ना। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन हो गया डन, खत्म हो गया यहीं पर। एक्सरसाइज 12.2 कक्षा 10 की एनसीईआरटी मैथ आप पढ़ रहे हैं। कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली 12.2 का क्वेश्चन नंबर 3 से कह रहा है कि एक घड़ी की मिनट की जो सुई है उसकी लंबाई 14 सेंटीमीटर है, 14 सेंटीमीटर है। इस सुई द्वारा 5 मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक क्लॉक बना लीजिए बेटा, देखो इधर साइड में बाबू बना लीजिए एक क्लॉक, एक घड़ी, ऐसे ये बन गई। तो घड़ी में ऐसे ही तो लिखा होता है, देखे हो कि नहीं सभी? ऐसे घड़ी बनाना आसान होता है, ऐसे जैसे मैं बनाया, देखो सारे नंबर भी इसमें आ जाएंगे और दिक्कत भी नहीं होगी, है ना। तो कह रहा है कि जो मिनट वाली सुई है ना, वो 5 मिनट में कितना क्षेत्रफल मतलब घेरेगी वो निकालना है, ठीक है। 5 मिनट कब होता है ये इस पे, और 5 मिनट जब इस पे जाता है तो होता है, आप सबको पता है, घड़ी देखना जानते हो, है ना, बहुत सिंपल है। चलिए लिखिए, पहले मैं बताता हूँ क्या लिखोगे। मिनट वाली सुई से 5 मिनट में बना कोण बराबर, मिनट वाली सुई से 5 मिनट में बना कोण बराबर, इंग्लिश में लिखिए angle described in 5 minute, angle described in 5 minute equal, Hindi English दोनों में बोल रहा हूं, अगर समझोगे तो सब समझ में आएगा, ठीक है। देखो बाबू, अगर ये टोटल कोई सुई घूम जाती है, मान लो एक से लेकर के फाइनल और फिर एक पे आ जाती है, तो कितने का कोण बनाएगी बताओ भाई। सिंपल सी बात है, कोई इंसान अगर ऐसे खड़ा है, ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे आ गया, तो 360 होता है ना, 360 होता है ना। तो टोटल कितना होता है 360। तो ये 360 आप रखोगे अपन। यहाँ पर एक चीज आपको और ध्यान देना है, ये जो घंटे वाली सुई है, अगर ये पूरा पूरा एक बार घूमती तो 1 घंटे होता है, होता है ना। मिनट वाली पूरा पूरा एक बार घूमती तो क्या होता है, मतलब 1 घंटे का मतलब सॉरी 60 मिनट होता है ना। वैसे मिनट वाली घूमती है तो 60 क्या होता है, मिनट होता है। वैसे सेकंड वाली घूमती तो 60 सेकंड होता है, है ना। तो इसमें तो मिनट और घंटे दोनों चलेगी ना, तो आप इसे क्या करोगे, 60 से भाग दे दोगे, यही आपका होगा 5 मिनट में जो कोण बनाएगी। नहीं, ये 1 मिनट में बना कोण है, ये 1 मिनट में बना एंगल है, ठीक है। 5 मिनट में निकालना है तो इसे 5 से गुणा कर दोगे, 0 0 काट दो, 6 6 36 बराबर 30, यानी 5 मिनट में 30 अंश का कोण बनाएगी। भाई सिंपल सी बात है, 30 अंश का बनाएगी। क्यों? क्योंकि देखो ये 12 पार्ट में बटा है ना, 12 तक नंबर है ना। अगर 12 से इसे गुणा करोगे 12 3 36, 360 आ जाएगा ना, यानी टोटल कोण 360 अंश का बनाती है जब सुइयां चलती हैं तो, ठीक है। ये समझ गए, ये 5 मिनट का हो गया। आगे इसमें क्या कह रहा था, ये तो कोण आया, हमें इसका एरिया निकालना है, इतना जितना ये घेर रहा है ना। नीचे लिखो एरिया स्वेप्ट इन 5 मिनट, या फिर 5 मिनट में सुई द्वारा रचित क्षेत्रफल। लिखो 5 मिनट में सुई द्वारा रचित क्षेत्रफल, 5 मिनट में सुई द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल। हिंदी में बोल दे रहा हूं, लिख लो भैया। हाँ, एरिया स्वीप्ट इन 5 मिनट, तो क्या करोगे, थीटा अपान 360, ये फार्मूला होता है, ठीक है, याद रखना। थीटा अपान 360 इंटू टोटल घूमेगा, मतलब ये वृत्ताकार है ना, यानी वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। थीटा का मान कितना है यहाँ पर, थीटा का मान भाई सिंपल सा है, दिया है ना, कितना कोण कितने का बन रहा, 30 का, अपान 360 इंटू पाई का मान रख दीजिए 22/7, आर का मान त्रिज्या देखो 14 सेंटीमीटर दी है क्वेश्चन में ना, आर का मान 14 है, स्क्वायर है इसलिए दो बार कर दोगे। हल कर लीजिए, क्वेश्चन स्क्रीन से मैं हटा देता हूँ। चलिए बहुत आसान है, आप एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, 3 से इसको काटेंगे, 3 1 कम 3, 12 3 36 होता है, 7 से इसको काटेंगे 2 हो जाएगा, अब 6 से इसको काट सकते हैं, नहीं 2 से, 2 6 12, ये 11 आ जाएगा, 2 1 कम 2, 2 3 6। आप अगर देखते जाओ तो कितना ऊपर बच रहा है, 14 और 11 ना, गुणा करोगे 14 का 11 में तो 154 आएगा बटा 3 सेंटीमीटर का स्क्वायर, क्योंकि ये क्या है, क्षेत्रफल है, एरिया है, है ना। इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट होता है। अगर किसी के मन में कोई डाउट है तो बताइए। ये फार्मूला था आपका, इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी सुई जो है कोण बना रही जितना भी ना, आपको क्या करना, 360 को 60 से अगर सॉरी 360 को 60 से भाग करोगे तो 1 मिनट में बना कोण आएगा। अगर 5 मिनट में बना कोण निकालना है तो 5 से गुणा कर दो, 15 मिनट में बना कोण निकालना है 15 से गुणा कर दो, सिंपल है। अगला क्वेश्चन दिखाइए, चौथा नंबर। चौथा देखिए क्या कहता है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो पीछे करके अगर नहीं देखे थे भैया, जल्दी करो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी करो। कह रहा है कि 10 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर समकोण अंतरित करती है, यानी एक कोई सर्कल है जिसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, उसकी जीवा केंद्र पर समकोण यानी 90 अंश का कोण बना रही है। तो संगत लघु वृत्तखंड और संगत दीर्घ वृत्तखंड क्या करना है, इनके क्षेत्रफल निकालने हैं। संगत लघु वृत्तखंड का मतलब आपका माइनर पार्ट का एरिया निकालना, माइनर सेगमेंट का, ठीक है, और मेजर सेगमेंट अभी दिखाता हूं, चलो लिखो फट से। देखिए कुछ बच्चे सोच रहे हैं मेरा नाम नहीं बोल रहे हैं, देखो बेटा कमेंट सबका आ रहा है। रोहित विश्वकर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं, आर्यन पाल जुड़े हैं, सरवन जुड़े हैं, सैल गौर जी जुड़े हुए हैं, हरदीप कश्यप जुड़े हुए हैं और ओम चौधरी जुड़े हुए हैं, आर्यन जुड़े हुए हैं। सबका कमेंट मैं देख रहा हूँ, बस बोल नहीं रहा हूँ क्योंकि पढ़ाना जरूरी है, ठीक है। अभी बहुत से बच्चे हैं, सबका नाम बोलूंगा बीच बीच में, बस पढ़ते रहो। चलो क्वेश्चन को मैं एक बार इंग्लिश में भी पढ़ दे रहा हूँ, सुन लीजिए। क्वेश्चन को इंग्लिश में कैसे है, a chord of a circle of radius 10 centimetre subtends a right angle at the center. Find the area of corresponding first minor segment, second major segment. पहले एक सर्कल बनाइए, सर्कल के अंदर आप माइनर और मेजर सेगमेंट बनाइए। देखिए अगर इस पे से एक जीवा खींची गई तो आपका ये दो पार्ट हो गया ना, दो सेगमेंट हो गए ना इस सर्कल के। अब इसमें ये चीज़ आप बना लेंगे, हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको बताया था। यहाँ पर ओ हो जाएगा, ये आपका एंगल हो जाएगा। और एंगल के बारे में कुछ बोल रहा है नहीं, ये 10 सेंटीमीटर है रेडियस, इतना दिया है। और क्या कह रहा है, 90 अंश का कोण ना, त्रिज्या वाले वृत्त की जो है केंद्र पर समकोण बना रही, यानी ये 90 बन रहा है, याद रखना है, ठीक है, क्लियर। अब जो निकालना है कर लो फटाफट, हो गया, कोई दिक्कत नहीं, साइड में कर लेते हैं। लिखिए, क्या लिखोगे? एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट, इधर लिखो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। अभी इंग्लिश में हिंदी में बताऊंगा, रुके रहो। एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट ना, इसे आप हिंदी में क्या बोल सकते हो? संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, लिख लो, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, आगे लिखिए area of minor sector minus area of OAB, area of minor sector, अभी बताऊंगा रुके रहो भाई, minor sector minus area of triangle OAB। देखो इसको हिंदी में क्या लिखोगे? हिंदी में इसको तो लिखोगे आप लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर लघुचाप, लघुचाप माइनस त्रिभुज OAB। लघुचाप और दीर्घचाप मैंने आपको बताया था ना पढ़ना जब इंट्रोडक्शन पार्ट में। जैसे इस पे अगर कोई एक पॉइंट मान लो, इसको अगर AB ले लें, यहाँ पर एक पॉइंट मान लो हम कुछ भी मान लेते हैं, मान लो हमने Q ले लिया, तो लघुचाप क्या होगा बताया था ना आपको। एक पॉइंट यहाँ पर अगर मैंने Q ले लिया, इसको थोड़ा नीचे कर दो, तो बताया था ना इसको कैसे पढ़ेंगे, OAQB ऐसे पढ़ेंगे ना। तो जो ये लघुचाप है ना टोटल, इसमें से आपका जो ये ट्राइंगल बना इसको घटा देंगे, समझने की कोशिश करो, ठीक है बाबू। OAQB जो ये पूरा पूरा बन रहा है उसके एरिया से त्रिभुज वाला घटा देंगे तो हमारा ये मिल जाएगा जो हमें निकालना है, ये जो मैं खींच रहा हूं, समझ रहे हो। हमें इतना ही निकालना है जितना मैंने अभी अंडरलाइन किया है, इतना ही निकालना है, ठीक है। तो चलिए एरिया ऑफ माइनर सेक्टर रखिए, फार्मूला आपका होता है theta upon 360 into pi r square ना, क्योंकि टोटल क्या है, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो लग जाता है, minus half B into H. भैया ये त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र है ना, 1/2 आधार गुणे ऊंचाई, इस त्रिभुज का भी तो क्षेत्रफल हो रहा है ना। अरे सिंपल सी बात है, ये आपका एरिया ऑफ माइनर सेक्टर का हो गया, ये आपका त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल का हो गया, मान रख दीजिए सबका। थीटा, थीटा का कोई मान दिया है क्या? हाँ थीटा का मान दिया है, एंगल 90 दिया है, 360 इंटू पाई का मान 22/7 इंटू एरिया 10 10 दी गई थी, तो 10 10 दो बार में 1/2 इंटू, देखो इस त्रिभुज में आधार और ऊंचाई आपका दोनों 10 10 है, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट परेशानी नहीं होना चाहिए। आगे बढ़े, 0 से 0 कट गया, 9 से ये कटा, 9 चौक 36 हो रहा है ना। आप इनको काट दो, 2 दूना 4, ये 2 पंचे 10, 2 से इसको काट दो तो ये 11 आया। इधर कुछ बच रहा है, 11 पचे 55, ऊपर बच रहा 55, नीचे 7 ना। देखो और कुछ बच रहा है तो बोलो। एक काम और भी कर सकते हो, इसमें इसका मान 3.14 भी रख सकते हो। ऐसा कुछ दिया था क्या? देखो नहीं दिया था, तो कुछ भी रखो कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे तो 22/7 रख लो या 3.14 रखो, दोनों का मतलब एक होता है। तो साथ ही मेरे 11, 5 और 10 का ऊपर गुणा कर लोगे तो आपका ये हो जाएगा 11 पचे 55, 10 550 बटा ये 7 माइनस इसको काटोगे 2 पंचे 10 और ये 50 हो जाएगा। ठीक है, इसको भाग करोगे तो आप 78.5 आएगा, भाग करके देख लो, 7 7 49 है ना, बचेगा कितना 6 हो जाएगा 60, 7 8 56, फिर 4 बचेगा। ऐसे करोगे तो आपका ये 28.5 आएगा। ये क्या निकल रहा था, एरिया निकल रहा था ना, ना बाबू, एरिया निकल रहा था, तो ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका हो गया क्या, एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। ठीक है, यहाँ पे लिखा नहीं गया था ना, सॉरी, यहाँ पे माइनर लिख लो, माइनर सेगमेंट, लघु वृत्तखंड का क्या है, ये क्षेत्रफल है। यानी अभी तक हमारा जो एरिया आया बाबू सिर्फ इतने का आया है, जहां पे लाइनें खींची जा रही। देखो ये जितना मैंने खींचा है ये, अभी हमें पूरे वाले का निकालना है, ऊपर वाले का कौन का निकालना है, यहाँ ध्यान दो। अब हमें इसका निकालना है, ये जहां जहां मैं जितने में मैं इसको करूंगा उतने का, पूरे का, समझ रहे हो, ये पूरे का निकालना है, ऊपर वाला जो बन रहा है इसका निकालना है ये। अब इसके लिए भी ऐसे ही फार्मूला लगाओगे, ऊपर वाले का निकाल लोगे, जिसे दीर्घ वृत्तखंड बोलते हैं, मेजर सेगमेंट। लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो फट से, इसको आगे बढ़ें, जल्दी करो, बहुत जल्दी। चलो अब इसमें लिख लो, हिंदी में लिख लो चाहे इंग्लिश में लिख लो, मैं दोनों लैंग्वेज बोलता हूँ। एरिया ऑफ, लिखो इसमें फट से, एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट। ठीक है, हिंदी में लिख लीजिए, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर। तो देखो बाबू इसके लिए जो एंगल बनता है ऊपर 360 माइनस थीटा बनता है ना, मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया ना, 360 माइनस थीटा बनता है। तो क्या करोगे, ये 360 माइनस थीटा अपान आपका 360, चूंकि टोटल होता है, इसको क्या करेंगे, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है उससे मल्टीपल कर देते हैं पाई आर स्क्वायर, ये सूत्र होता है। ये 360 माइनस थीटा अपान थीटा, ये सूत्र कैसे आता है, अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लीजिएगा। नहीं मिलता है तो कमेंट करिएगा, या फिर अगर आपने प्रीमियम लिया तो नंबरों पर कांटेक्ट करिए, इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर देख लीजिए। ठीक है, चलो सारे मान रख दीजिए। तो बाबू ये आपका 360 माइनस थीटा, थीटा का मान वहां पे क्या दिया है, देखो जरा क्या दिया है, 90 दिया है ना, एंगल 90 दिया था ना वहां पे, तो 90 यहाँ भी यूज कर लोगे। ठीक है, तो चलो 90 रख दो फटाफट।
क्योंकि केंद्र पर बन रहा है। ये 360 इंटू पाई का मान रख दो 3.14 इंटू are, are का मान रेडियस 10 ही तो दिया है, तो 10 इसमें भी रख देंगे। ये आप घटाओगे तो 270 आएगा, 360 गुणा 3.14 इंटू 10 इंटू 10, एक जीरो से एक जीरो काट दो, इसको 9 से काटो, 9 त्रिक 27, 9 चौक 36। आप इसे और आगे सिंप्लीफाई कर सकते हो, अभी 2 से काट दो, 2 दूना 4, ये 2 पंचे 10, अभी 2 से ये और कटेगा तो 2 पंचे 10, ऊपर आपका 5 5 बच रहा है, ये आपका एक 3 बच रहा है और 3.14 बच रहा है, है ना। तो पचम 25 तिया कितना हो जाएगा 75, कितना हो जाएगा 75, यानी फाइनल में 75 इंटू 3.14 ये बच रहा है ना। इनको गुणा करोगे तो 235.5 समथिंग आएगा। मल्टीपल करके देख लो, आप सबको गुणा करना आता है। तो ये क्या हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। देखो बेटा अभ्यास करोगे तो मल्टीपल वगैरह फटाफट कर लोगे, अगर नहीं अभ्यास करोगे तो फिर नहीं कर पाओगे। तो ये क्वेश्चन आपका डन हुआ। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत जल्दी करिए। हो गया? नहीं समझ में आया बताइएगा, टेंशन मत लीजिएगा। मिस्टर रवि कुमार कमेंट आ रहा है बेटा, काहे को परेशान हो, आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने आ चुका है। देखो बच्चा ये क्वेश्चन आप लोग होमवर्क करोगे, ठीक है। 14 क्वेश्चन है, इसमें से मैं 14 में से 10-11 क्वेश्चन करवाऊंगा, 3-4 क्वेश्चन आपको होमवर्क मिलेंगे, उन्हें आपको करना होगा। कोशिश करिएगा, नहीं आएगा मैं लास्ट में बता दूंगा, चैप्टर खत्म हो जाएगा तो, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है। इसको कर लीजिएगा, जिनको नहीं आएगा नो लिख के कमेंट करिए। आ जाएगा ना दीपक, मोहनी, सबको आ जाएगा? चलो कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं, उनका नाम अभी नहीं बोला जा रहा है, परेशान ना रहें, रोज जुड़ोगे तो बोलेंगे। अगला देखो छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 अंश का कोण बना रही और दीर्घ वृत्त खंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसमें कुछ क्वेश्चन में कटा है क्या? देख लो एक बार, कुछ कटा है क्या इसमें? हाँ, इसमें थोड़ा कटा है। कोण अंतरित करती है, ठीक है। उसके बाद है तो संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, क्वेश्चन है। चलो हल करते हैं। देखिए लोग हमें यहाँ कुछ काम से बुलाते भी रहते हैं अगल बगल, वो भी करना पड़ता है। आइए पहले फिगर बनाते हैं। देखो बच्चों, पहले एक वृत्त ऐसे बना लीजिए, ठीक है, ये हो गया। अब देखो इसमें करना क्या है, जरा समझना, थोड़ा सा कोशिश करना। कह रहा है कि इसमें 60 अंश का कोण बन रहा है ना, एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 अंश का कोण बना रही है, तो पहले आप इसमें एक कोई जीवा खींचोगे। ये जीवा खींच लिया।
ये सेंटर पर क्या कर रही है, 60 अंश का कोण बना रही है। तो यहाँ पे क्या करोगे, ये 60 अंश का कोण, मान लो इसको ओ हो गया, इसको AB, कुछ भी ऐसे रख लो। और 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले ना, यानी इसका जो रेडियस है बाबू कितना है, 15 है। ये क्या है, 15 है, ये दिया है। अब आगे जो जो कह रहा है कर लीजिए। लिखिए लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। हमें जो लघु वृत्तखंड यानी जो माइनर सेगमेंट है उसका क्या करना है, एरिया निकालना है। लिखिए area of minor segment, area of minor segment, लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखिए, ठीक है, लघुचाप माइनस त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल, लघुचाप का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज OAB, ठीक है, OAB का क्षेत्रफल। ओके क्लियर। तो क्या करोगे इसको, हाँ इंग्लिश में कैसे लिखोगे, इंग्लिश में सुन लो, area of minor segment equal area of minor sector, area of minor segment equal, कहने का मतलब हमें ये एरिया निकालना है जो फाइनल में, हाँ समझ रहे हो, ये निकालना है अभी नीचे वाला। तो हम क्या कर रहे हैं पता है, जैसे मैं आपको इसको बताया था इंट्रोडक्शन पार्ट में, एक बार फिर से सुन लो। मान लो अगर इसका नाम सी हो गया तो हम पूरे का लघुचाप का क्षेत्रफल, ये लघुचाप का मतलब जो इसमें हम इंग्लिश में माइनर सेक्टर बोल रहे हैं ना, माइनर सेक्टर का मतलब ये है OACB, OACB ये क्या है, लघुचाप है। और लघु वृत्तखंड कौन है, लघु वृत्तखंड ये है जितने मैंने ये लाइन खींचा है, समझ रहे हो। तब इसमें से क्या करेंगे, टोटल से इसको घटाएंगे। तो लिखो बेटा, लिखो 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 बाबू, लिखो फटाफट लिखो, बराबर यहाँ लगा देते हैं। लघुचाप का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, थीटा, सूत्र यही होता है, इंट्रोडक्शन पार्ट में बताया हूँ, थीटा अपान 360 इंटू वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर ये होता है, ठीक है, माइनस त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल। देखो एक चीज यहाँ पे समझना, एक नई बात आपको बताता हूँ। अगर किसी भी वृत्त में सेंटर पर, केंद्र पर 60 अंश का कोण बन रहा है, इसको एक लाइन में समझ लो, 90 अंश से कम का कोण बन रहा है, 90 से कम का कोण बन रहा है, तो आप एक नया फार्मूला लगा सकते हो। नया फार्मूला कौन सा पता है, 1/2 आर का स्क्वायर साइन थीटा। लेकिन ध्यान रहे कोण 90 से कम ही बनना चाहिए, ये नया सूत्र है। बाकी तो आप जो लगाते हो रेगुलर उसको लगा ही सकते हो। 90 से अगर ज़्यादा का कोण है तो आप इसका यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो चलो रख देते हैं थीटा, थीटा का मान कुछ दिया था, 60 दिया था ना शायद, दिया था ना भैया, थीटा का मान दिया था ना बाबू, 60 अंश दिया है, दिख रहा है कि नहीं, बटा ये 360 इंटू पाई, पाई का मान 22/7 रख दो या 3.14 रख दो, कुछ भी रख दो, आर का मान 15, 15 गुणे 15 मतलब दो बार कर लो, माइनस हाफ ये 15 into 15 into sine theta. देखो थीटा का मतलब क्या है, थीटा का मतलब 60 अंश है ना बाबू, तो साइन 60 का मान जानते हो क्या होता है, √3/2। साइन 60 अंश का मान यहाँ पर तुम्हें मान भी आना चाहिए, √3/2। इनको क्या करना, हल कर लेना है, कर लो। 0 से 0 कट गया, 6 से इसको काट दो, 1/6 हो गया। और एक काम अभी कर सकते हो, वो क्या है पता है, 3 से काट दो, 3 पचे 15, ये 3 दूना 6, 2 से ये कट जाएगा, क्या कट जाएगा, काट लो, 2 1 कम 2, ये 2 1 कम 2, 0.57, 1.57 आएगा, काट लो, इतना तो जानवे करते हो। अब देखो नीचे यहाँ पर कुछ नहीं बच रहा है, ऊपर 1.57 बच रहा है और ये 15 पचे 75 बच रहा है, ठीक है। उधर वाला बाकी सब जो बच रहा है वो बच रहा है। तो आप एक काम कर सकते हो, इनका सबका जब गुणा करोगे ना बाबू तो ये 117 समथिंग आएगा, 117.75 आएगा, माइनस ये 15 का इसमें गुणा करोगे, ये 2 भी इसमें है, नीचे देखो 2 दूना 4 है, ऊपर क्या है 15 गुणे 15, इनका भी आप गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा पता है तुम्हें कि नहीं, मैं बताता हूँ। इन्हें तुम काट लो तो ये 7.5 आएगा, 2 से इसको काट लो 7.5 आएगा, इनका गुणा करो और √3 का भी मान होता है, जानते हो कि नहीं, उसको भी रख लो, कितना होता है अंडर √3 का मान, बोलो फट से बताओ। 1.73 होता है ना, किताब में देखो दिया है 1.73, ठीक है। तो बेटा आपका ये हो जाएगा फाइनल में 7.5, 7.5, 1.73, इन सब का गुणा करोगे तो 117.75 माइनस, इसमें से आप इसको घटा दोगे जो भी आएगा, आप इसका वर्ग भी तो कर सकते हो, 97 आएगा समथिंग लगभग ना, लिख लो। इनका गुणा करोगे 97.3125 लगभग ये आएगा, इनको आप घटा लोगे तो 20.43 आएगा लगभग में, ठीक है, 20.43। ये क्या था, एरिया निकाल रहे थे ना, सेंटीमीटर का स्क्वायर, समझ में आया ना। हाँ, इसे थोड़ा और डिटेल में लिखोगे अगर तो 4375 तक जा सकता है, बस भाग देने के ऊपर है। आप लोग कहोगे ये कैलकुलेशन कैसे हो गया, देखो बेटा इसके लिए तुम्हें गुणा भाग आना चाहिए, कक्षा 10 में पहुंचे हो ना, अगर नहीं आती मैथ ना तो रात 9 बजे वाली बेसिक मैथ पढ़ो, उसमें ये सब डिटेल में बताएंगे ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया। अब यहाँ पर आपको सिर्फ हम रूल बता सकते हैं, आपको काटना पीटना नहीं बताएंगे गुणा भाग, नहीं तो फिर बहुत लंबी हो जाएगी कहानी, ठीक है, ठीक है ना बच्चा। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। अभी इसमें का एक और पार्ट है, ये तो एक ही पार्ट हुआ ना क्वेश्चन में, देखो क्या दो पार्ट था ना। दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए कह रहा था ना। अभी क्या आया, लघुवृत्त खंड का आया, लघुवृत्त खंड का आया, हमें तो दीर्घ का निकालना था। लिखो दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल बराबर, देखो दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल बराबर या फिर एरिया ऑफ मेजर सेगमेंट लिखो। देखो बाबू दीर्घवृत्त खंड का मतलब हमें इस बड़े वाले पार्ट का निकालना है, यानी अगर हम इसका नाम यहाँ पर Q रख दें तो हम इसे ऐसे बोल सकते हैं OAQB। अब हमें OAQB का एरिया निकालना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन पार्ट अगर देखे हो तो समझ में आ रहा होगा कि OAQB का क्या मतलब है, हा? तो ये पूरे पूरे जो वृत्त है उसका क्षेत्रफल से हम छोटके वाले जो हम अभी तक निकाल चुके हैं इसका क्या करें, घटा दें। हाँ सिंपल सी बात है, इसको घटा दें, आ जाएगा एरिया ऑफ, लिख लो minus area of minor segment. तो माइनर सेगमेंट अभी अभी आया है, इसका मान रख दो पाई बटा जो पाई वाला है कितना आएगा भाई, पाई का मान 3.14 रख दो, इंटू are का मान 15 दिया था ना, देखो 15 तो दिया था, इसका भी आया था 20.4375 समथिंग, छोटके वाले का अभी अभी निकाला है ना। क्या करोगे, गुणा कर लो, सबका गुणा कर लो, इनका गुणा करो, 15 15 में कितना होता है 225, 225 दिए हैं, इनका गुणा करोगे 706.95 समथिंग लगभग आएगा, करके देखो 50 के लगभग आएगा ना, माइनस इनका 20.4375, घटा लो सबको, सबट्रैक्ट कर लो आपस में, 686 लगभग आएगा, ठीक है। कितना आएगा 686 पॉइंट, और ये 20 इसमें से घटेगा तो फाइनल में 0625 आएगा, ठीक है, 0625 सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आपका हो गया फाइनल में जो निकालना था, ठीक है। देखिए जोड़ना घटाना ये आना चाहिए, कैलकुलेशन आपका तेज होना चाहिए। अगर नहीं आता तो आप pvrstudy का जीरो लेवल मैथ पढ़िए। आपका बेटा 6 क्वेश्चन हो गया बाबू, ठीक है, 6 क्वेश्चन हो गया, परेशान ना रहें, जल्दी जल्दी पढ़ें, पूरा ये सब जल्दी से ही खत्म हो जाएगा। चैप्टर 12 मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ पहले कि मैंने सोचा है कि चैप्टर नंबर 11, 12, 13, 14, 15 पहले पढ़ा दें, फिर आपको हम स्टार्टिंग के चैप्टर पढ़ाएंगे, आप परेशान नहीं होना है, ठीक है। जो बच्चों का पीछे शुरू का नहीं पढ़े हैं वो बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाए, पहले पीछे का पढ़ लें, कठिन वाला पढ़े रहेंगे, बाद में मजा आएगा आसान वाले में, ठीक है। और आपका क्वेश्चन नंबर है 9। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कहता है। कह रहा है कि एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया। ब्रूच का मतलब होता है गहना, ज्वेलरी, ठीक है, जो महिलाएं पहनती हैं, आपने देखा होगा ना सोने चांदी के आभूषण। तो यहाँ पर ब्रूच का मतलब गहना होता है, ज्वेलरी आप समझ लीजिए। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये गहना है, आपकी किताब में भी होगा, कक्षा 10 में है तो आपकी NCERT book exercise 12.2 question number 9 में देखिए, किताब में फिगर दिया है जिसका नाम है 12.12, 12.12, ये चित्र का नाम है, आकृति का, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया है। ब्रूच का मतलब होता है गहना, ठीक है। तो एक वृत्त के आकार का क्या है, ब्रूच है, यानी गहना है, ज्वेलरी है, जिसे चांदी से बनाया गया है, यानी इसकी जो चारों तरफ सर्कमफ्रेंस है वो क्या है, चांदी है, ठीक है, समझते जाना। और इसके अलावा इसमें 5 तार भी ऐसे लगाए गए हैं डायमीटर के रूप में, जैसे आपको दिख रहा है, पहले एक, ये 2, और ये आपका 3, और ये 4, और ये एक 5, ये भी लगाया गया जो मैंने अभी खींचा, ध्यान देना, ठीक है। ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया है जिसका व्यास 35 mm है, यानी इस तार का जो व्यास है क्या है, 35 mm है। तार को वृत्त के 5 व्यासों को बनाने में भी प्रयुक्त किया गया है, यानी इस 5 mm के वायर को जो चारों तरफ खींचा गया है इससे इसके व्यास को भी बनाया गया है, ठीक है, समझ रहे हो ना। जो उसे 10 बराबर त्रिज्यखंडों में विभाजित करता है, जैसा कि आकृति 12.12 में दर्शाया गया है। तो ज्ञात कीजिए, पहला, कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई ज्ञात कीजिए, यानी जितने चांदी के तार प्रयोग हुआ है चारों तरफ में या इस डायमीटर में, वो सारे चांदी के तार का क्या करना है, लंबाई निकालना है। देखो भैया इसमें दो चीज है, तार का यूज दो जगह हुआ है, एक तो चारों तरफ हुआ है सर्कुलर में, यानी क्या बन रहा है ये आपका जो ये क्या बात करें इसे, परिधि ना, परिधि में यूज हुआ है, एक व्यास में यूज हुआ है। तो इसको करने के लिए एक मास्टर फार्मूला लगाएंगे जिससे दोनों आ जाए। लिखो length of the wire, length of the wire, या फिर इसे हिंदी में क्या लिखोगे, हिंदी में क्या लिखोगे, चांदी के तार की कुल लंबाई बराबर। देखो बाबू, टोटल जो चारों तरफ घूमा हुआ है उसे परिधि बोलते हैं, उसके लिए आप 2 पाई आर लगा दोगे, और प्लस जो ये आपके व्यास में यूज हुए हैं इसके लिए आप एक काम करो, 5 बार डायमीटर को जोड़ दो, 5D, ठीक है, इसी में आ जाएगा सब क्लियर। तो चलो मान रख देते हैं सभी जितने भी दिए गए हैं। 2 इंटू पाई का मान 22/7, आर का मान यानी त्रिज्या, त्रिज्या मीन्स रेडियस आपका कितना दिया है 35/2। क्यों? क्योंकि कह रहा है इसका डायमीटर 35 है, ये जो लाइनें खींची गई हैं ये 35 है, याद रखना, यहाँ पर d equal 35 दिया है, ठीक है बाबू। तो ये 35/2 हो जाएगा त्रिज्या, क्योंकि व्यास की आधी होती है, ठीक है, प्लस 5 इंटू डी, डी का मतलब आपका वही व्यास। इनको सबको आप हल कर लेंगे। देखिए ये कट जाएगा 7 से, तो 7 पचा 35, ये आपका 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा। अब नीचे कुछ कैंसिल होने वाला बच नहीं रहा है, ये 110 हो जाएगा, ये 5 3 15, 5 3 15 1 18, फाइनल में 285 आ जाएगा। क्योंकि हमें वायर की क्या करना था, लंबाई निकालना था, और इसमें अगर ध्यान दो तो mm में दिया गया है, मिलीमीटर में दिया गया वायर व्यास वगैरह देखो, तो ये आंसर भी mm में आएगा, ठीक है। यानी टोटल जो तार की लंबाई है वो 285 मिलीमीटर आएगी mm, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट। इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, लेना चाहो जल्दी से, हल हो गया। बहुत ही आसान है, सिंपल सा है, सिर्फ आपको समझ के चलना है बस, ठीक है। लेकिन इसका भी दूसरा पार्ट भी है बाबू, हटाना नहीं। सेकंड पार्ट देखो, इसका सेकंड पार्ट क्या कहता है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं, थोड़ा लंबा है। सेकंड पार्ट इसका कह रहा कि ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी ब्रूच में जो सेक्टर बन रहे हैं प्रत्येक पार्ट, उनका एरिया भी निकालना है। भैया ये 5 ब्रूच थे ना, ये 5 लाइनें थे, इनसे 10 पार्ट बन रहे हैं, चाहे इनको गिन लो, 1 2 3 ऐसे गिनो, 4 5 6 7 8 9 10, कितने बन रहे हैं ये टोटल 10 बन रहे हैं। इन सबका एरिया निकालना है। इन सबका एरिया निकालने के लिए क्या करोगे पता है? देखो पहले तो ये समझो कि अगर हम टोटल एंगल की बात करें चारों तरफ तो कितने का बनेगा, 360 का बनेगा, 360 का बनेगा ना। अगर हम 360 को 10 से डिवाइड कर दें तो इसका मतलब प्रत्येक जो कोण है वो 36 डिग्री का बनेगा। बोलो बनेगा कि नहीं भाई? टोटल अगर हम एक बार ऐसे घुमा दिए तो मतलब 360 का कोण बन गया ना, 360 का। अगर इसे हम 10 से डिवाइड करें, क्योंकि ये 10 पार्ट में बंट रहा है, तो एक कोण 36 अंश का बनेगा। यानी ये प्रत्येक एंगल इस पे कितने का बनेगा बाबू, 36 का बनेगा, है ना। तो अब नीचे आप यहाँ पे लिख सकते हो, सूत्र लगा सकते हो जो अभी तक आप पढ़ते आए हो। लिखो एंगल ऑफ ईच सेक्टर। जो छात्र इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे हैं इस अध्याय का, उनको समझ में नहीं आएगा। हिंदी में भी अभी मैं बोल दूंगा, लिख लो angle of each sector, Hindi वाले लिख लें, ब्रुज के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है। तो थीटा अपान 360 इंटू परिधि का सूत्र लगा दोगे आपका जो क्षेत्रफल का ना, तो क्या हो जाएगा, वृत्त के क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। थीटा का मान रख दो बाबू, थीटा का मान 36 अंश और ये 360 इंटू 22/7 इंटू are, are का मान यहाँ पर 35/2, क्यों 35/2 ही तो दिया है ना। बस हल कर लीजिए, इनको सिंप्लीफाई करेंगे 10 आएगा, 2 से काट दीजिए 11 आएगा, ये 2 5 10, 5 से काट दीजिए 5 7 35। मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है इसमें क्या, क्यों भाई 22/7 तो मैंने रखा था। अच्छा गड़बड़ ये है कि ये आर का स्क्वायर है बाबू, तो ये 35/2 ये दो बार रहेगा, एक ही बार नहीं रहेगा। इन सबका आपस में मल्टीपल कर लीजिए, देखिए कितना आ रहा है, एक बार करिए, हाँ देखिए देखिए इसमें जो कुछ था वो सब कट पिट गया, जो एक बच रहा है वो भी कट जाएगा, ठीक है। कौन सा है ये? 7 से 7 भी डिवाइड हो जाएगा बाबू। 2 का 2 में गुणा कर लोगे, 11 का 35 में, तो ये आपका 11 5 55, 11 3 33 5 38, यानी 385/4। अगर इसमें डेसिमल में बदलोगे तब भी कोई मतलब नहीं निकलेगा। हमें एरिया निकालना था, यही एरिया हो जाएगा mm का स्क्वायर। mm इसलिए क्योंकि हमें डायमीटर mm में दिया गया है, ठीक है। इस तरह से आपका 9 नंबर क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर बताइए। हम छोटी छोटी क्लासें इस समय आपको दे रहे हैं, हमारी कोशिश है हम आपको एक एक घंटे की क्लास देंगे, लेकिन आप साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बाबू, ठीक है। नहीं समझ में आया कमेंट करो, बताएंगे। क्वेश्चन बहुत आसान है, एक बार मैं फिर से पूरा बता देता हूँ, सुन लो। कह रहा है कि एक वृत्त आकार का ब्रूच है, ब्रूच का मतलब चांदी का गहना बना है, ठीक है बाबू। गहना देखो जो महिलाएं पहनती हैं, चाहे वो कान में हो, नाक में या फिर गले में, बहुत सारे गहना बहुत तरह के होते हैं। आप किसी ज्वेलरी या जिसे कहते हैं सोनार की दुकान पे जाओ, वहां पे देख लोगे, ठीक है। या आपके घर में मम्मी पापा भाभी अभी रखी होंगी तो मांग के देख लो, समझ रहे हो। तो उसमें क्या है, ऐसे गोल गोल बना है, चित्र में देख रहे हो, किताब में भी बना है। चारों तरफ जो लगा ये चांदी लगा है बाबू, ठीक है, चांदी का तार। और इसमें जो ऐसे ऐसे लगे वो भी क्या है, चांदी के तार लगे हैं। तो कह रहा है कि पहले तो कुल तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो इसमें 10 छड़ी लगी हैं, एक बार बात करें तो ये 10 छड़ी ऐसे ऐसे लगी हैं, इनको भी हमें निकालना है, और जो चारों तरफ घूमा है वो भी। तो चारों तरफ के लिए हम वृत्त का परिधि निकालते हैं, चूंकि ये वृत्ताकार बना है, और इसको भी निकालना है चूंकि सब चारों तरफ से, इसलिए क्या करेंगे, इसलिए भैया बाबू हम 5 बार इसमें अभी उसको क्या करेंगे, व्यास को जोड़ देंगे, जो मैंने अभी किया था। हाँ, ये हो गया पहला आपका आंसर हो गया फाइनल, बस हो गया फाइनल। उसके बाद दूसरा वाला नीचे क्या कह रहा है, ब्रुज के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी ये जितने भी ये सेक्टर खींचने के बाद जो ये पार्ट बने थे, इनके सबके क्या करना था, अलग अलग एरिया भी निकालना था। एरिया निकालना बहुत आसान है, क्योंकि टोटल जो कोण है 360 का बन रहा है, तो अगर हम एक का निकालेंगे, 10 खंड हुए थे तो 360 बटे 36 करोगे 10 आएगा, यानी सॉरी क्या करोगे, 360 को 10 से भाग करोगे ना, 36 आएगा, 36 आएगा, यानी प्रत्येक कोण 36 36 के बने हैं। थीटा का मान आपको मिल गया। और फिर आप सेक्टर वाला जो इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़े हैं उनको मालूम है, अगर किसी भी वृत्त का सेक्टर निकालते हैं, उसका एरिया, उसका वो सरकमफ्रेंस वगैरह सब सूत्र आप जानते हो, इसको लगा दिया, आ गया, ये भी आंसर आ गया, ठीक है। कोशिश करोगे सब होगा। एक्सरसाइज आपका चल रहा है कौन सा एक्सरसाइज चल रहा है बाबू आपका ये 12.2 10th NCERT math. Okay, question कुछ ऐसा है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये कार का वाइपर है। वाइपर जानते हो, जो ग्लास पे लगा रहता है कार में, फोर व्हीलर गाड़ियों में, आगे शीशा साफ करने के लिए जब बारिश होती है, है ना, ये आप लोगों ने देखा होगा, इसलिए मैं दिखा देता हूँ। क्वेश्चन में कुछ ऐसा है, कह रहा किसी कार के दो वाइपर हैं, परस्पर कभी आच्छादित नहीं होते हैं। आच्छादित नहीं होने का मतलब जब वो चलते हैं तो एक दूसरे से कभी टकराते नहीं हैं, ना कभी एक दूसरे के ऊपर चढ़ते हैं, ठीक है। प्रत्येक वाइपर की पट्टी की लंबाई 25 सेंटीमीटर है। पट्टी की लंबाई का मतलब ये है बाबू भैया कि जो वाइपर का नीचे का भाग है, पट्टी की लंबाई समझ रहे हो, जो खींच रहा है ये ऐसे ऐसे वाला, जहां जहां से ये चल रहा है वो कितना है, 25 है। आगे क्या बोल रहा है, पट्टी की लंबाई 25 है और 115 अंश के कोण तक घूम कर सफाई कर सकता है। यानी जो ऐसे ऐसे चलता है वाइपर में नीचे से ना, वो क्या है 115 तक घूम सकता है ऐसे, ठीक है। पट्टियों के प्रत्येक बुहार के साथ जितना क्षेत्रफल साफ हो जाता है वो ज्ञात कीजिए। बुहार का मतलब होता है स्वीप, आपने देखा होगा, सुना होगा इंग्लिश में वर्ड स्वीप वर्ड, लेकिन बुहार नहीं जानोगे ना। बुहार, स्वीप मतलब जैसे मैंने ऐसे किया ना, स्वीप किया, अब इसे हिंदी में बुहार बोलेंगे, ऐसे स्वीप किया, ठीक है। चलो देखो, तो मैं इसका फिगर पहले आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ, जिससे आपको कुछ चीजें और क्लियर हो जाएं। देखो अब आगे समझो, थोड़ा सा समझो क्या बात हो रही है उसको समझो। जो ये एंगल बन रहा है 115 का बन रहा है, मैंने दो वाइपर बना दिए जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाया था कुछ वैसे ही। बाबू इनकी जो लंबाई है 25 है, याद रखना, ठीक है। कितना 25 है, ये भी कितना 25, 25 सेंटीमीटर, ठीक है, क्लियर। अब एक चीज ये समझो कि ये वाइपर है, ये घूम रहा है, कितना घूमता है वाइपर, गाड़ी में लगा है आपने देखा होगा, ऐसे ऐसे घूमता है, ऐसे ऐसे, घूमता है ना, तो वो ऐसे ऐसे इतना ही दूर तक ऐसे चलता है ना, ऐसा तो नहीं पूरा घूम जाता है। लेकिन एक मिनट के लिए मानो अगर ये वाइपर पूरा पूरा ऐसे घूमे तब तो एक वृत्ताकार क्षेत्रफल लेगा ना, ये लेगा ना। तो अगर बाबू भैया ये इतना ही घूम रहा है ऐसे ऐसे इतना ही, तो अगर ये पूरा घूम जाता है ऐसे तो कितना करता, 360 अंश के कोण पे पूरा पूरा घूम जाता ना कंप्लीट, ऐसे घूम जाता ना पूरा पूरा। इसका मतलब एक वृत्त का एक सेक्टर बन रहा है, ये बन रहा है कि नहीं? सोचो जो बच्चे इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़े हैं, एक वृत्त का एक सेक्टर बन रहा है, एक चाप बन रहा है ना, एक भाग बन रहा है ना वृत्त का। तो हम क्या करें, इसे वृत्त का एक सेक्टर मानकर अगर हम इसे हल करेंगे तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। समझ रहे हो कि नहीं आप? ये चीज समझने वाली थी, अगर इसे आप समझ गए तो आप इसे कर ले जाओगे। इसीलिए कहते हैं बाबू कि इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर देखो। अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी, नहीं तो प्लेलिस्ट में सबसे ऊपर दिया होगा, आप जाके देख लीजिए, ठीक है। चलिए, तो अगर ये एक सेक्टर बन जाएगा तो क्या होगा, लिखिए area cleaned in each sweep, Hindi में भी अभी लिखवा दूंगा, area cleaned in each sweep हिंदी में लिख लीजिए, लिखिए हिंदी में लिखिए, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ, ये बुहार, ठीक है, बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर, पट्टियों की प्रत्येक बुहार के साथ साफ होने वाला क्षेत्रफल बराबर। इसलिए मैं हिंदी में नहीं लिखवा रहा हूं क्योंकि हिंदी बड़ा अजीब टाइप का है, लेकिन आप लोग लिख लीजिए, ठीक है, क्योंकि ऐसा वर्ड इसमें दिया है। तो ये हो गया, कितना क्षेत्रफल साफ होगा बाबू लिखो, सेक्टर वाला आपका फार्मूला लग जाएगा। क्योंकि यहाँ पर दो वाइपर की बात हो रही, इसलिए आप जो सूत्र लगाओगे उसे 2 से गुणा करोगे, 2 इंटू सेक्टर का एरिया, ठीक है, area of sector, area of sector, मैं इसे हिंदी में भी बता दे रहा हूं, 2 इंटू वृत्तखंड का क्षेत्रफल, ऐसे लिख लो हिंदी वाले, ठीक है, 2 गुणे वृत्तखंड का क्षेत्रफल, यानी जो वृत्त का एक खंड बन रहा पार्ट उसका एरिया 2 से गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा। इसे थोड़ा इधर खिसका लेंगे और चलो लगा दो फार्मूला फटाफट। क्या लगाओगे, 2 पाई आर नहीं, थीटा अपान 360 ना, इंटू वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र। तो चलो लगा दो, जो बच्चे इंट्रोडक्शन पार्ट देखें उनको लिए बहुत आसान होगा। थीटा अपान 360 इंटू वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला, मान रख दीजिए, 2 गुणे थीटा का मान 36, 36 का है, थीटा का मान तो 115 दिया है ना, 115 360 गुणा पाई आर स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, पाई का मान 22/7 इंटू are, are का मतलब रेडियस, रेडियस कितना दिया है, 25 दिया ना बाबू, ये 25 दिया ना, इंटू 25, हल कर लीजिए कितना हो जाएगा ये, कैसे करोगे देखो एक बार करके। 2 से इसको काट सकते हैं हम, 2 से काट दो 180 आएगा। अब देखो ये 22 बचा है, ये 11 बचा है, जो भी बचा है फिलहाल, इसे 5 से काट सकते हैं, तो 5 3 15, 5 6 30, यानी ये 36 आ जाएगा और ये 5 आ जाएगा। अब देखो इसे हम 2 से काट सकते हैं, तो 2 से काटोगे 18 आएगा, इसे 2 से काटोगे 11 आएगा। देखो बाबू 11 का 5 में और ये सब का गुणा करो, 115 भी है ना, यानी आपका काफी लंबा जा रहा है, 18 सत्ता 126। फाइनल में मैं नीचे आपको दिखाना चाहूंगा एक बार, देखो बच्चा 115 इंटू 11 इंटू 5 इंटू 25, इनका पूरा का गुणा हुआ है किसमें, 126 में, ठीक है, करके देख लो सबका, ये लाखों में आएगा। मैं क्वेश्चन हटा के आपको दिखाता हूँ, गुणा करना आपको आता है बहुत अच्छे से। 1,58,125 के समथिंग आएगा, 1,58,125 बटे 126। चूंकि ये आपका क्या करना था, एरिया निकालना था, इसे हम भाग करेंगे दशमलव में आ जाएगा, दशमलव में एरिया नहीं लिखते हैं, सही बटा में या फ्रैक्शन के रूप में लिखते हैं। ज़्यादा हल नहीं करना इसको, फालतू परेशान होने का, इसको ऐसे लिख दीजिए सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये हो गया आंसर। ठीक है, इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर 11 खत्म होता है। इस एक्सरसाइज में बाबू टोटल अभी आपके 14 क्वेश्चन है। 12.2 का ये लास्ट क्लास है, क्योंकि आज आपका एक्सरसाइज 12.2 the end हो जाएगा। इसमें कुल 14 क्वेश्चन है, 13 और 14 जो बचे हैं उनको मैं अभी करवा दूंगा, और आज ही मैं आपका एक्सरसाइज 12.3 भी शुरू करूंगा। तो क्लास को लास्ट तक देखना, बीच में छोड़ के नहीं जाना। आइए, कह रहा है कि एक गोल मेज पोश पर 6 समान डिजाइन बने हुए हैं। गोल मेज पोश आप जानते हो, मेज के ऊपर जो बिछाया जाता है, डिनर उनर की टेबल देख लेना, उस पे ऐसे गोला गोला 6 डिजाइन बना है। ये मैंने बना दिया थोड़ा घटिया टाइप का जैसे मुझे आया। कह रहा कि जैसे कि आकृति में दिखाया गया इसमें, यदि मेज पोश की जो त्रिज्या है वो 28 सेंटीमीटर हो, यानी इसकी जो रेडियस है क्या हो भैया बाबू, 28 सेंटीमीटर हो, तो कह रहा है कि 35 पैसे प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिजाइनों को बनाने की कुल टोटल लागत ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल सी बात है, इसके रेडियस की ये बात कर रहे हैं, तो मान लो मैंने इनको ऐसे मिला दिया, तो ये कितना है भैया, ये 28 है। ध्यान देना, इसको देखने की कोशिश करना, 28 सेंटीमीटर है। Okay clear. देखिए इसको निकाला कैसे जाएगा, इसमें टोटल 6 डिजाइन बनी है। हमें इसमें एंगल मालूम होता है 360 अंश का बनता है बीच में ना, केंद्र पर ना। हाँ, एक काम कर सकते हैं हम, इनको एक डिजाइन को ऐसे घेर सकते हैं। ठीक है, हमने एक डिजाइन पकड़ा, उसको ऐसे बना दिया। अब इस पे एक कोण बन रहा है, ये कोण आप बताओ कितने का होगा, बता लोगे भाई? देखो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, कुछ ज़्यादा ही सिंपल है, समझने की कोशिश करो। एक्चुअली क्या है कि जो कोई एंगल अगर कोई गोला गोला अगर हमने बना दिया तो क्या है, केंद्र पर 360 बनता है ना। यानी कहने का मतलब मैं ऐसे खड़ा हूँ, ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूम गया उसी पर, तो 360 अंश का कोण बन जाता है। आपने सुना होगा, कहते हैं ना ये हमारा फलानवा चीज 360 घूमता है, मतलब कैमरा वैमरा में। हाँ, तो ये कितना है बाबू, देखो 1 2 3 4 5 6, 6 पार्ट में बटेगा ना, तो हम 360 को 6 से डिवाइड कर देंगे, यानी 60 अंश का कोण आएगा। इसके हिस्से में कितना आएगा, 60। समझ में आया? हम कह सकते हैं ये एंगल कितने का बन रहा है, 60। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब लिखो एंगल ऑफ सेक्टर या वृत्त के त्रिज्यखंड का कोण। हाँ, इसमें इसको लिखवा के सिस्टम से बताऊंगा मैं, ऐसे गड़बड़ टाइप का नहीं, मैं समझा रहा था। हेडिंग लिखिए एंगल ऑफ सेक्टर, हिंदी में लिखिए वृत्त के त्रिज्यखंड का कोण।
इसको लिख लिया, जो मैंने समझाया वही चीज यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। ये 60 अंश कोण आ गया। अब देखो भैया, हम अगर इतने का एरिया निकाल लें, क्षेत्रफल, ये जो आपको दिख रहा है जहां 60 अंश का कोण बना है, तो हम इसी आधार पर पूरे का कैलकुलेट कर सकते हैं कितनी लागत लगेगी। पता है क्यों? क्योंकि 6 पार्ट इसके हुए तो एक का निकल जाएगा, तो 6 से गुणा करके सबका निकाल लेंगे। हाँ, एक की लागत आ जाए बस, सिंपल सा है। चलिए लिखिए एरिया ऑफ the segment. सबसे पहले हम इसका एरिया निकालेंगे, समझना, इसका एरिया निकालेंगे, ठीक है। देखो डिजाइन जो बनी है 35 पैसे प्रति, मतलब लागत से पूरे का ज्ञात करना है, तो हमें इन्हीं डिजाइनों का खर्चा ज्ञात करना, याद रखना। ये जो छोटा छोटा बना है ये किनारे, 2 हो गया, ये 3 हो गए, 4 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, दिख रहा ना आपको? ये देखो ये डिजाइन बनी है ये ना, इन्हीं का खर्चा निकालना है। तो क्या करेंगे, क्या करेंगे बाबू भैया, हमें इसी का पहले निकालना है, एक का निकाल लेंगे तो सबसे गुणा कर देंगे। लिखो एरिया ऑफ the segment, इसी को हम सेगमेंट बोल रहे हैं। एक ठो और हम पोत के आपको दिखा देते हैं, ये इतना दिखा ना, ये जो जिसमें मैं लाइन खींच रहा हूं इसी को सेगमेंट बोलते हैं ये, हाँ सेगमेंट, ठीक है। लिखो एरिया ऑफ the segment या फिर त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड भी बोल सकते हो। लिखो area of the segment. English medium वाले, हिंदी मीडियम वाले लिख लें, वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर, लिखो area of sector, area of sector, अभी इसका हिंदी बता रहा हूं, area of sector minus triangle, इस पे नाम लिख दो OAB, कुछ भी लिख दो, चाहे PQR लिख दो, OAB, समझ रहे हो ना? हाँ, इसको हिंदी में लिखेंगे area of the sector. Sector इसको जानते हो क्या बोलते हैं? अरे यही जो इतना बीच में पार्ट निकल रहा है, क्या बोलेंगे इसे बताओ? सेक्टर मतलब आप भाग मान सकते हो एक, हाँ एक पार्ट, ठीक है। चलिए समझते चलिए, बस कुछ मुझे लग रहा है ओवरलैप हो रहा है। अगर आपने इस वीडियो का, इस सेशन का इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखा तो जरूर देख लेना बाबू, क्योंकि इंट्रोडक्शन में सब बहुत अच्छे से एकदम क्लियर किया गया है, ठीक है। चलिए अब इसमें क्या करेंगे, सूत्र लगा करके मान रख देंगे फटाफट, ठीक है। कर लोगे ना सभी? चलो रखते हैं फटाफट, सूत्र लिखिए। इंट्रोडक्शन पार्ट में बहुत अच्छे से इसको बता चुका हूँ सूत्र, चलिए लिखिए। एरिया ऑफ सेक्टर का फार्मूला थीटा अपान 360 और ये आपका पाई आर का स्क्वायर यानी टोटल का क्षेत्रफल, ठीक है, माइनस ट्रायंगल OAB का जो एरिया आप निकालोगे, मैंने आपको बताया था कि अगर किसी भी वृत्त के केंद्र पर 90 से कम का कोण बना हो तो आप एक नया सूत्र इसको लगा सकते हो, 1/2 r square sine theta, ये बताया था। लेकिन ध्यान रहे केंद्र पर जो एंगल बन रहा है वो 90 से कम ही होना चाहिए। तो थीटा का मान रख लो बाबू, 60 दिया है, ये आपका 360 गुणा पाई का मान 22/7 रख लो, ठीक है। आर का मान आपके देखो 28 सेंटीमीटर उसमें दिया है, तो ये 28 into 28 minus 1/2, are का मान आपका इसमें भी क्या हो जाएगा 28, तो 28 इंटू 28 इंटू, ध्यान देना यहाँ पर साइन थीटा है, थीटा का मान 60 है, साइन 60 अंश का मान अगर आपने पढ़ा है तो आपको याद होगा बेटा अंडर रूट 3/2 होता है साइन 60 अंश का मान। तो यहाँ पर क्या करोगे, रूट 3/2। अब स्क्रीन से क्वेश्चन हटा करके इसका हम सोल्यूशन करेंगे, ठीक है, फटाफट फास्ट। चलो देखो, सबसे पहले तो एक जीरो से एक जीरो काट दोगे, 6 से इसको काटोगे 6 6 36, नीचे 6 बचेगा, 7 से इसको काट दोगे 7 चौक 28। समझते चलो कहानी कैसे कैसे हो रही है, ठीक है। हाँ, अब एक काम कर सकते हैं, इनको हम 2 से काट सकते हैं, 2 तिहाई 6 और ये 11 आ जाएगा। समझते चलना पूरा पूरा, कोई दिक्कत नहीं कहीं से। हाँ, अब यहाँ कहीं कुछ कटेगा नहीं, 3 बचा है नीचे, बाकी सब कट पिट गए हैं। इधर 2 से ये कटेगा, ये 14 आ जाएगा, ये 2 से ये भी कट जाएगा, समझना, ये भी 14 आ जाएगा। अब इधर नीचे कुछ नहीं बचा है, इधर देखो नीचे 3 बचा है, ठीक है। हल करते चलो आगे फटाफट। आप इन सब का मल्टीपल करो तो हमें लगता है 1232 आएगा। करके देखो फिर मुझे बताना अगर नहीं आएगा तो, ठीक है। किसका किसका करना है पता है कि नहीं तुम्हें? पता है ना। 11 का 4 में करोगे 44, 44 का 28 में करोगे तो ये 1232 आएगा। तो बाबू ये 1232 नीचे 3 माइनस 14 का 14 में करोगे यानी 14 का स्क्वायर 196 होता है, तुम जानबे करते हो, इंटू रूट 3 का मान 1.7 दिया है क्वेश्चन में रखने के लिए। क्वेश्चन हटा दीजिए फिर आपको अच्छे से दिखाई पड़े। हो गया इतना पक्का, कोई दिक्कत नहीं। ये रूट 3 बड़ का नाम मान है, ठीक है, ओके। अब इनको आप हल करोगे, इनका अगर हम इसमें गुणा कर दें, ऊपर मिटा के हल करूं, इधर साइड में कर देता हूं, थोड़ा देर देख लीजिए, यहाँ जगह है। तो पहले इन्हें ऐसे लिख दो, 1232/3 माइनस इसमें 1.7 का मल्टीपल कर लो तो 333.2 आएगा समथिंग, ठीक है। मल्टीपल करो और नीचे 1, कुछ नहीं है। तो अब इनका क्रॉस मल्टीपल करके हल कर लीजिए। हल करना आप जानते हो, बेसिक मैथ नहीं है ये, कक्षा 10 में पहुंचे हो इतना आपको आता है कैलकुलेशन, नहीं आता तो बेटा pvrstudy में जीरो लेवल मैथ देखो पहले, ये सब सीखो पहले, ठीक है। हाई स्कूल में मत पढ़ो अभी। कमेंट करके बताओ नहीं आता तो नंबर चल रहे हैं उन पर संपर्क करो कि मुझे बेसिक पढ़ना है, नहीं तो ये कैलकुलेशन यहाँ नहीं बताएंगे। नीचे अभी जगह है ना, एक लाइन अभी और लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता हूँ ना। चलो देखो इनका तिरछा गुणा करेंगे, तिरछा गुणा करना आप जानते हो, तो ये 1232 बटा ये 3 से इसमें गुणा हो जाएगा आपका 9 9 9 और ये 6, और फाइनल में आपका नीचे 3 आएगा, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं ना। तो 232.4 आएगा फाइनल में, क्या आएगा 232.4 / 3, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये कितना आ गया, नीचे 3 है याद रखना, ये 3 है बेटा, क्या है ये 3 है बाबू, 3, ठीक है। ये कितने का आ गया, 1, 1, ओनली 1 सेक्टर का आया इतने का, और टोटल कितने बने थे 6 ना। तो पहले तो 6 का सब का पहले क्षेत्रफल निकाल लो, तब हम इसका जो खर्चा है वो निकाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ ऊपर लिखो मिटा करके, नीचे यहाँ तक हो गया तो ऊपर लिखिए, देखिए समझिए, लिखिए area of 6 segment, area of 6 segment, ये एक का आया है, लिख लो एरिया ऑफ 6 सेगमेंट। आप हिंदी में इसे ऐसे भी लिख सकते हो, 6 डिजाइनों का क्षेत्रफल, ठीक है, क्योंकि इसमें डिजाइन के बारे में पूछा है, हिंदी में अगर आप लिखोगे तो आपके लिए समझ में आएगा। 6 डिजाइनों का क्षेत्रफल, ठीक है, सभी 6 डिजाइन का हमें ज्ञात करना है, यही बोल रहा था ना क्वेश्चन में, हाँ समान डिजाइन बने हुए हैं, ठीक है। तो अब इसको 6 से गुणा कर दो बेटा, तो 232.4 / 3 इंटू 6, ये 3 से कट जाएगा, 2 आएगा फाइनल में, 2 चौका 8, 2 दूना 4, 2 3 6, 2 दूना 4, यानी 464.8, ये क्या आया सेंटीमीटर स्क्वायर टोटल एरिया आया, ठीक है। अब नीचे कुल लागत पूछा था ना, टोटल कॉस्ट, कितना कॉस्ट लगेगा इन डिजाइन को रेडी करने में। नीचे लिखो टोटल कॉस्ट या कुल लागत इक्वल 464.8 इंटू 0.3235, ये रुपया, मतलब ये लगभग 35 पैसे के बराबर है। इनको गुणा करोगे बाबू, मल्टीपल करोगे तो 162.68 रुपया आ जाएगा टोटल, ठीक है, 162 रुपये 68 पैसे। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन नंबर कंप्लीट हुआ। इसमें वन क्वेश्चन और बचा है, उसे ध्यान से देखिएगा, एंड तक जाइएगा नहीं। चलिए जल्दी करिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। दिखाइए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन दिखाइए। उसके पहले मैं कुछ बच्चों के नाम लेना चाहता हूं जो बहुत परेशान है, डेली हमारे साथ क्लास में जुड़ते हैं। उनके नाम हैं Manish Kumar, Virat Pandey official, Kabir study club और विपिन इंडियन, सैल गौर, मोहिनी और लवकुश, कार्तिक, अमित सिंह, रत्नेश कुमार, कल्पना रजक और ये रोहित विश्वकर्मा जी। देखिए, जो बच्चे हमारे साथ डेली जुड़ते हैं उनका नाम हम बोलते हैं, जो एक दिन जुड़ते हैं दूसरे दिन नहीं आते उनका नाम हम नहीं बोलते, उनको ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। इसलिए आप क्लास में रोज जुड़ें और हमारी नज़रों में बने रहें। चलिए, कुछ भी डाउट है तो बताइएगा, आगे बढ़ते हैं। कमेंट सबका दिख रहा है लेकिन मैं बोल नहीं रहा हूँ, कमेंट मुझे सबका दिख रहा है, ठीक है। चलो क्वेश्चन 14 कह रहा निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनिए। त्रिज्या आर वाले उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जिसका कोण P degree है, उनमें से निम्नलिखित क्या है। अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा होगा तो आपने बहुत अच्छे से सीख लिया होगा बेटा, बहुत अच्छे से आपने सीख लिया होगा। कह रहा कि त्रिज्या आर वाले उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, यानी जिसकी त्रिज्या क्या है, आर है, जिसका कोण P है, क्या है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल जिसका कोण P है, तो वो निम्नलिखित में से क्या होगा। अभी तक यही तो करते आए हो, अभी तक यही तो आप करते आए हो ना शुरू से अंत तक, यही जो आप देख रहे हो ना। बोलो क्या फार्मूला लगा रहे थे भाई, थीटा अपान 360 ना into pi r square, theta upon 360 into pi r square. तो यहाँ पर क्या दिया, कोण दिया आपका, थीटा की जगह पे पी दिया है, तो p upon 360 into pi r square. Option number कौन सा सही है, देखो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, हमें लगता बी वाला सही है, डी वाला, सी वाला सही है ना? नहीं, ये डी वाले में भी कुछ गलत दिया है क्या इसमें स्क्रीन पर? डी वाला सही है ना, देखो डी वाला सही है, क्यों सही है, कैसे सही, इधर समझो थोड़ा सा। एक्चुअली इसका जो आपका फार्मूला होता है p upon 360 into pi r square, यही होता है। इंट्रोडक्शन पार्ट अगर आपने पढ़ा है बेटा तो आपको मालूम होगा, यही होता है ना, मैंने पढ़ाया है ना, पढ़ाया है। यहाँ पर कोण को p बोल रहा है तो कोण को जगह पे p रख दो, तो p upon 360 into pi r square, ये हमारा फार्मूला होना चाहिए। अगर ऑप्शन नंबर डी देखो तो उसमें डी वाले में ऐसा दिया है, ऐसा दिया ना बाबू, p अपान 720 इंटू ये 2 पाई are square, ये 2 से कट जाएगा तो आपका 360 आ जाएगा, यानी p upon 360 into pi r square. तो ये आपका क्या होगा, फाइनल में आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है। इसमें कोई डाउट नहीं ना किसी को? नहीं, कोई डाउट होगा तो बिल्कुल बता देना। इसी क्वेश्चन के साथ आपका एक्सरसाइज खत्म होता है, ये आपका 12.2 खत्म हो गया, 12.3 भी हम आपको पढ़ाएंगे, हमारे साथ बने रहिएगा।
अगर आप इसी तरह की बड़ी बड़ी क्लास पढ़ना चाहते हैं पूरे पूरे एक एक घंटे की, तो नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करिए और PVR study app download करके आप क्लासें को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आप हमारे साथ लाइव और वीडियो क्लासें दोनों देख सकते हैं पूरे 1-1 आवर की। ठीक है, ज्वाइन करना है तो नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पर संपर्क करें और पढ़ते रहें घर बैठे बिल्कुल फ्री। प्ले स्टोर से PVR study app download करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बस अगली क्लास में 12.3 चलेगा नया।